गद्दिनों उना में हुई युवकी हत्य को इंसाफ दिलाने के लिए पूरविधायक बंबर ठाकूर उपएक परिशर में धरने पर बैठ के हैं वही पुलिस प्रशाशन की कारेपरनाली को भी जम कर कोसा पूरविधायक बंबर ठाकूर ने कहा कि परदेश स्रकार के राज में हत्याइं बढ़ गई हैं और कार्न व्यवस्ता चर्म मरा गई हैं और बार बार मांग उठाने पर भी पीडित परिवारों को इंसाफ नहीं मिल रहा है उन्होंने कहा कि यदि उत्तक परिवार को इंसाफ नहीं मिलता है तो एक बड़ा जरा अंदोलन खड़ा किया जाएगा हमने लाइंड आउटर को लेकर के धरना दिया था क्यूंकि बिलासफर सदर चुनाउक सेतर में और MLA सुभाष ठाकुर जी की पंचायत में दो हते होगई है बलस्वाय पंचायत में जो सदर चुनाउक सेतर का हमारा चेरिया है वहाँ मती देली के बेटे की परसाथ की हत्या हुई है तीनों मामलों को लेकर के मती जनता पार्टी का कोई भी नेता मुख्या मंतरी को डिमार्ट नहीं करे कि CBI जांच हो कोई टीम यहां पर गटित नहीं हुई कोई CID को मामला नहीं गया हिमाचर प्रदेश की पुलिस इन तीनों मामलों की जांच कराने में नाकाम साबित हुई है एसे ही एक मामला नहीं के रायप्रों गाओं का है वहां पर सुमीत कुणार की हत्या हो गई उसको भी आत्म हत्या में बदंने की कोशिद हो हो रही है लग्की जो और सल्ण रिपोर्ट जाए तीन मामलों की सीवी आई जांच हो जम तक सीवी आई जांच नहीं होगी तब तक हम चुप बैठने वाले नहीं है